अंकुर एक बहुत बड़ा डॉक्टर था। वह बड़े डॉक्टर के साथ साथ अच्छा भी था। वह हर शनिवार सबका इलाज फ्री में करता था। उसका हॉस्पिटल बहुत अच्छा चलते देख आसपास के डॉक्टरों को चिड़न होती थी, क्योंकि सब लोग ज़्यादातर अंकुर के पास ही जाना पसंद करते थे। कोई बीमारी ऐसी नहीं थी जिसे अंकुर ठीक नहीं कर सकता था और इलाज भी कम पैसों में करता था। एक दिन आसपास के डॉक्टर उसे मिलने आए। वे सब अंकुर से बात करने लगते हैं और उनमें से एक छुपके से बाहर निकल जाता है और दवाइयों में मिलावट कर देता है। फिर वो मिलावट करके वापस आ जाता है और बाकी के डॉक्टरों को इशारा कर देता है। उसका इशारा मिलते ही वे सब वहां से चले जाते हैं। अंकुर का दिल बहुत साफ था, इसलिए दूसरों की चालाकियों को पहचान नहीं पाया। अब जिसका भी इलाज वो करता, ठीक होने की बजाय उसकी तबीयत और ख़राब हो जाती। धीरे धीरे उसकी लोकप्रियता कम होती जाती है और अब कोई भी उसके पास अपना इलाज नहीं कराता। अब उसका हॉस्पिटल बिल्कुल खाली हो जाता है, यहाँ तक कि अब तो कोई उससे फ्री में भी इलाज कराने नहीं आता था। उसे लगा ये सब उसके कारण हुआ है, शायद वो ही सही दवाइयाँ नहीं दे रहा है, इसलिए वह सब कुछ छोड़कर अपने घर में ही रहने लगा। फिर एक दिन डॉक्टरों के बच्चों को एक ऐसी बीमारी हो जाती है जिसका इलाज केवल अंकुर के पास था। उन सबने सब कुछ करके देखा लेकिन उनके बच्चे ठीक नहीं हुए, इसलिए आखिर में उन्होंने अंकुर के पास ही जाने का सोचा और सब उसके घर जा पहुंचे। उन्होंने उसे बहुत मनाने की कोशिश की कि वो उनके बच्चों का इलाज कर दे, लेकिन उसने मना कर दिया, क्योंकि उसे तो अब भी ये लगता था कि वो अब सही इलाज नहीं कर सकता और वह अपनी वजह से किसी की जान जोखिम में नहीं डाल सकता था। तब उन डॉक्टरों ने उसे सारी बात बताई कि कैसे उन्होंने उसकी दवाइयों में मिलावट की थी और उन्होंने उससे माफ़ी मांगते हुए कहा कि वो उनके बच्चों को बचा ले, वो दोबारा ऐसा नहीं करेंगे और सबको बता भी देंगे अपने इस काम के बारे में, बस वो उनके बच्चों को बचा ले। अंकुर ये बात सुनकर हैरान जरूर हुआ, लेकिन उसने जल्दी से उनके बच्चों का इलाज शुरू कर दिया और कुछ ही दिन में वो ठीक भी हो गए। उन सबने सबको सच बता दिया अपनी चालाकियों के बारे में। उन्होंने अंकुर के साथ इतना बुरा किया, फिर भी उसने उन्हें माफ़ कर दिया। अब सब कुछ पहले जैसा हो जाता है। अंकुर का हॉस्पिटल फिर से चलने लगता है।